देखिए काइनेटिक थ्योरी पर बेस दूसरा नियम है चार्ल्स लॉ। चार्ल्स लॉ होता क्या है? पूरे लॉज नहीं याद है, आप प्रूफ करा दो, हम, हम, हम लिख लेंगे और याद भी कर लेंगे। क्या कहा उन्होंने? उन्होंने कहा कि अगर आप किसी बर्तन में गैस ले लीजिए और उस बर्तन की गैस का प्रेशर मत चेंज होने दो, पी इज कांस्टेंट, तो उसका जो वॉल्यूम होगा वो directly proportional to the absolute temperature होता है। ठीक है, तो पहले तो स्टेटमेंट लिखिए इसका, लिखिए according to Charles law the volume of a given mass of a gas, the volume of given mass of a gas at constant pressure, at constant pressure is proportional to the absolute temperature of the gas, is proportional to the absolute temperature of the gas. अब देखो प्रूफ कैसे करें इसको। देखिए by kinetic theory, by kinetic theory the pressure of the gas जो हमने पढ़ी है, pressure of the gas P बराबर क्या पढ़ा है, one upon three M N upon V into V bar square. देखो हमें टेम्परेचर इंट्रोड्यूस करना है, ठीक है, क्योंकि हमको P तो कांस्टेंट करना है, V चाहिए और टेम्परेचर इंट्रोड्यूस करना है। या तो मैं इसको थ्री आर टी अपॉन एम कर दूं, ठीक है, तो हम वो नहीं करेंगे, हम थोड़ा टेक्निक लगाएंगे। देखो वन अपान थ्री लिखा रहने दो, एन अपान वी लिखा रहने दो, और ये m into V bar square लिख दो, या हाफ से टू से डिवाइड कर दो और यहाँ टू से मल्टीप्लाई कर दो, कोई दिक्कत? ये क्या है, एम क्या है, मास ऑफ वन मॉलिक्यूल है, और ये क्या है, एनर्जी ऑफ वन मॉलिक्यूल। और एनर्जी ऑफ वन मॉलिक्यूल का फॉर्मूला आपने क्या पढ़ा है, अभी प्रूव कराया था हमने। वन मॉलिक्यूल की एनर्जी थ्री बाई टू के टी पढ़ा है हमने, पढ़ा है ना,
आर टी सॉरी हाँ।
के टी पढ़ा है, आर टी तो जनरल हो जाएगा, तो आएगा two by three into N upon V into ये थ्री बाई टू के टी हो जाएगा। लिख देंगे where half m V bar square is equal three by two K T is equal to kinetic energy of one molecule. Three से थ्री कट गया, टू से टू कट गया, तो P बराबर हो गया, ऊपर हो गया नकटी अपान कैपिटल वी, नकटी एन के टी नकटी हुआ, तो नकटी तो हुआ जाकर के। अच्छा यहां से V निकालो तो V is equal to हो जाएगा नकटी अपान कैपिटल P।
अच्छा P कांस्टेंट, अच्छा N तो ऑलरेडी कांस्टेंट है, K बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है, P इज कांस्टेंट है, तो यानी कि at constant P, constant P, जब ये सब कांस्टेंट कर दोगे तो ये पूरी वैल्यू कांस्टेंट हो जाएगी, यानी कि ये क्या आएगा, V प्रोपोर्शनल T नहीं हो जाएगा, हो जाएगा ना, यही तो प्रूव करना था। अगर न्यूमेरिकल लगाना होगा तो न्यूमेरिकल के लिए हम क्या करेंगे, V one upon V two बराबर T one upon T two, ये न्यूमेरिकल के लिए हम यूज़ करेंगे। V one upon V two is equal to T one upon T two. तो ये है आपका चार्ल्स साहब का नियम, ठीक।